दोस्तों, एजुकेशन और टेक्नोलॉजी से रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए दिए गए सब्सक्राइब बटन को दबाएं और लेटेस्ट वीडियोस नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन बटन को दबाना ना भूलें।
नमस्कार दोस्तों, Tech Masters Education चैनल में आपका स्वागत है और मैं हूं आपका दोस्त अनुज। आज हम लोग आप लोगों के लिए जो ये वीडियो बना रहे हैं ये माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल की तो नहीं है, ये है Microsoft powerpoint से रिलेटेड। हमारे कुछ स्पेशल दोस्तों की खास फरमाइश पे ये हम लोग वीडियो बना रहे हैं और प्रयास कर रहे हैं कि जो रिक्वेस्ट आई है हमारे पास हमारे दोस्तों की, उसको हम लोग पूरा कर सकें। एक्सेल की जो क्लासेस हैं बाकी की हम लोग फिर से स्टार्ट करेंगे, लेकिन क्या है कि क्योंकि ये सब कुछ जो हम कर रहे हैं फिलहाल ये सब आप ही लोगों के लिए है और आप लोगों की संतुष्टि हमारे लिए सबसे पहले है। तो इसलिए Microsoft powerpoint को हम किस तरह से यूज़ करते हैं और क्या स्टार्टिंग कंसेप्ट है और क्या यूज़ है, मैं उसको ब्रीफ में आपको बता देता हूँ। सबसे पहले देखो, हालांकि जो आप स्क्रीन देख रहे हैं ये पावर पॉइंट की ही स्क्रीन है, पावर पॉइंट का ही आप इंटरफेस देख रहे हैं, लेकिन अभी तक मैंने इसको स्टार्ट करना आपको नहीं बताया है। सबसे पहले मैं आपको स्टार्ट करना बता देता हूँ। और स्टार्ट करने से पहले दोस्तों मैं आप लोगों से फिर से प्रार्थना करना चाहूँगा, क्योंकि पिछली वीडियो में मैंने आप लोगों से रिक्वेस्ट की थी, इस बार मैं फिर करूँगा और हर बार करूँगा क्योंकि मेरा फ़र्ज़ है। आप लोग सब समझदार हैं, घर पे रहें और सेफ रहें। ये एक दौर है ऐसा जिस दौर में हमें अपने जीवन को अलग तरह से लेके चलना है, एक अलग तरह से प्लेटफॉर्म बना के चलना है अपने जीवन का। तो उसकी शुरुआत आपको हर रोज़ करनी है। हर रोज़ आप लोगों को नए नए तरीके आपको ढूंढने पड़ेंगे, सर्च करने पड़ेंगे अपना आपको पॉजिटिव रखने के लिए। तो आप लोग पॉजिटिव रहें, एनर्जेटिक रहें, खुश रहें और अपने परिवार का खास ध्यान रखें और खुद का ध्यान रखें। तो आइए दोस्तों, ये जो फिलहाल आप पावर पॉइंट की विंडो हमारे सामने है, इस पावर पॉइंट की विंडो को मैं ऑफ कर रहा हूँ और नए सिरे से पावर पॉइंट की जो विंडो है या पावर पॉइंट का जो हमारा सॉफ्टवेयर है इसको हम लोग कैसे स्टार्ट करते हैं। और स्टार्ट करने से पहले मैं छोटी चीज़ बताता हूँ। पावर पॉइंट को हम लोग जो यूज़ करते हैं वो है हमारा प्रेजेंटेशन बनाने के लिए, अलग अलग तरह के प्रेजेंटेशन बनाने के लिए। यहाँ पे हम लोग टेक्स्ट भी यूज़ कर सकते हैं, इमेजेस भी यूज़ कर सकते हैं, ऑडियो, वीडियो, साउंड, जो भी जो हमारे वीडियो क्लिप्स वगैरह हैं वो भी हम लोग यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं आपको लोगों को सबसे पहले ये विंडो ऑफ कर देता हूँ और पावर पॉइंट नए सिरे से स्टार्ट करके दिखा रहा हूँ। और दोस्तों आप लोग ध्यान दीजिएगा, ये फिलहाल तो मैंने इसको ऑफ कर दिया। स्टार्ट करने का तरीका मैं देखो, जैसे आप लोग स्टार्ट करेंगे तो देखो डेस्कटॉप आपके सामने होगा सिस्टम का।
तो आपके लिए मैं दो तरीके फॉलो कर रहा हूँ। सबसे पहला तो वो जो सर्च टेक्निक मैं अक्सर जो बताता रहता हूँ अपने दोस्तों को, ये हमारा जो टास्क बार है यहीं से आप डायरेक्टली सर्च कर सकते हैं और आप लोग भी यहीं से इस्तेमाल करें। मैंने क्लिक किया अपने सर्च वाले एरिया के अंदर, ये सर्च बॉक्स होता है हमारे सॉफ्टवेयर्स के लिए, हमारी फाइल्स वगैरह के लिए। तो यहाँ पे आपको एक की टाइप करनी है और वो मैं की देखो टाइप कर रहा हूँ, आप ध्यान देना। ये लिखा मैंने पावर PNT, ये पावर PNT आपको लिखना है। Power PNT is the executable file name of the PowerPoint. PowerPoint की EXE जो फाइल होती है हमारी पावर PNT होती है। Power PNT.exe इसका पूरा नाम होता है। तो .exe आप लगाए या ना लगाए, लेकिन पावर PNT आप लिखें। स्मॉल लेटर कैपिटल लेटर का कोई यहाँ पे इशू नहीं होता, आपको स्पेसेस वगैरह नहीं देना है कहीं पे भी, सिंपल लिखना है पावर PNT और आपको एंटर की प्रेस कर देना है। अगर आपके सिस्टम में ये पावर पॉइंट इंस्टॉल्ड है, क्योंकि अलग से इंस्टॉल करना होता है, अगर इंस्टॉल्ड है तो आप इसको स्टार्ट कर सकते हैं इस तरह से। एक बार मैंने इसको ऑन करके दिखाया आपको, ये मैं फिर से ऑफ कर रहा हूँ और सेकंड टेक्निक भी आपको आप बता ही देता हूँ कि किस तरह से आप लोग सेकंड मेथड से इसको इस्तेमाल करें। दोस्तों ये मैं फिलहाल ऑफ कर रहा हूँ। स्टार्ट बटन को आपको क्लिक करना है। स्टार्ट बटन को क्लिक करने के बाद आपको सर्च करना है माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस, क्योंकि माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का जो पूरा पैकेज होता है उसी पैकेज में से ये हमारा एक सॉफ्टवेयर होता है। और हमारा माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस ये आप देख रहे हैं पूरा जो ग्रुप है नेम है माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का, यहाँ से आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको सर्च करना है कि हमारा पावर पॉइंट जो सॉफ्टवेयर वो कहाँ है। देखो ये है जो फिलहाल जिस पे मेरा माउस पोजीशन सेट है, यहाँ से मैंने क्लिक किया। वर्जन फिलहाल 2010 है, आप इसके बाद कोई सा वर्जन आप इस्तेमाल करेंगे तो सेम टेक्निक वही होगी, बिल्कुल इसी तरह से आप इस्तेमाल करेंगे। अब मैं आप लोगों को एक नए प्रेजेंटेशन की तरफ लेके चलता हूँ कि नया प्रेजेंटेशन अगर आपको ओपन करना है तो आप कैसे करेंगे। जैसे फिलहाल मेरे पास एक प्रेजेंटेशन आप देख रहे हैं, बना बनाया प्रेजेंटेशन है, लेकिन न्यू प्रेजेंटेशन आपको अगर ओपन करनी है, नई फाइल, नया आपको पूरा प्लेटफॉर्म नया चाहिए, तो आपको क्या करना होता है, सबसे स्टार्टिंग में देखो ये होम से पहले एक बटन है हमारे पास फाइल, इसको आपको क्लिक करना होता है। यहाँ से क्लिक करेंगे तो आप लोग न्यू में जाएंगे और न्यू से क्लिक करने के बाद आप देखें यहाँ पर अलग अलग तरह के हमारे टेम्पलेट्स हैं। तो आपको ब्लैंक प्रेजेंटेशन चाहिए तो आप ब्लैंक प्रेजेंटेशन को देखो बाय डिफॉल्ट सिलेक्टेड है, आप देख रहे हैं, लेकिन अगर सेलेक्ट नहीं है तो ब्लैंक प्रेजेंटेशन को सिलेक्ट करके आप यहाँ से राइट विंडो से आप लोग यहाँ से एक बटन दिया हुआ है क्रिएट बटन, ये देखो यहाँ लिखा गया ब्लैंक प्रेजेंटेशन, क्रिएट को आप बटन को क्लिक करना है। जैसे आप क्रिएट को क्लिक करेंगे तो आपका पावर पॉइंट का जो नया प्लेटफॉर्म है वो आपके सामने आ जाएगा। इस प्लेटफॉर्म का आपको व्यू करना है, आपको समझना है। मैं आपको कुछ चीज़ें आपको बता देता हूँ क्योंकि ये थियोरेटिकल कंसेप्ट के अकॉर्डिंग भी हमारे लिए काफ़ी ज़रूरी होता है।
powerpoint जो हमें प्रोवाइड करा रहा है वो होती है स्लाइड्स। जैसे माइक्रोसॉफ्ट वर्ड है आपका, वहाँ पेजेस होते हैं। माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल पे आप जाते हैं, वहाँ पे स्प्रेडशीट होती है, और Microsoft powerpoint पे आप लोग जैसे आए यहाँ होती है स्लाइड्स। अब स्लाइड्स कंटेनर होते हैं हमारे जो प्रेजेंटेशन में यूज होने वाले जितने भी एलिमेंट्स हैं, चाहे आपके कोई टेक्स्ट हो या फिर कोई इमेज है या फिर ऑडियो वीडियोस वगैरह जो भी आप इस्तेमाल करना चाह रहे हैं अपने प्रेजेंटेशन के लिए, वो सब कुछ होल्ड करेगा हमारा ये एरिया जिसे हम लोग स्लाइड के नाम जानते हैं। और यहाँ पर आप जितनी चाहे अपने प्रेजेंटेशन में स्लाइड्स ऐड कर सकते हैं। मैं आपको छोटा सा एक प्रेजेंटेशन बना के दिखा रहा हूँ आज। इसके बाद मैं कुछ एडवांस टूल आपको बताऊंगा। आज की जो हमारी वीडियो क्लास है वो बिल्कुल न्यू कमर स्टूडेंट्स हों या फिर हमारे जो दोस्त हैं जो स्पेशली चाह रहे थे powerpoint के लिए, मैं उन लोगों के लिए सब चीज़ बना रहा हूँ। तो देखिए powerpoint की जो स्लाइड हमारे सामने आई है, इस स्लाइड को आप देखें ध्यान से। सबसे पहले आपको यहाँ दिखाई दे रहा है स्लाइड पे कि क्लिक ऐड टू टाइटल और यहाँ दिखाई दे रहा है क्लिक ऐड टू सब टाइटल। ये हमारी स्लाइड का एक लेआउट है, एक ऐसा लेआउट जो बाय डिफॉल्ट शो हो रहा है। अगर हम चाहते हैं इस लेआउट को चेंज करना तो आप चेंज भी कर सकते हैं। दोस्तों मैं आपको अलग अलग तरह के लेआउट दिखाता हूँ, क्योंकि हमारे प्रेजेंटेशन के अकॉर्डिंग हम लोग लेआउट की जो हमारा डिजाइन है वो हमें चेंज करने की रिक्वायरमेंट हमारे सामने हो सकती है। तो देखो हम लोग होम रिबन के अंदर हैं। होम रिबन में अगर आप जाएंगे तो सबसे पहले आप एक क्लिपबोर्ड ग्रुप है, उसके बाद स्लाइड ग्रुप आप देख रहे हैं। स्लाइड्स के अंदर आप देखेंगे यहाँ पे लेआउट्स एक कमांड है। लेआउट्स कमांड्स को अगर आप क्लिक करें तो लेआउट्स कमांड्स में हमारी ये सभी ऑफिस थीम्स हैं, ये सभी लेआउट्स डिजाइन्स हैं जो हम लोग अपनी स्लाइड्स के लिए यूज कर सकते हैं। जैसा भी आपको चाहिए आप यहाँ से ले सकते हैं। अगर मैंने ये जो सबसे पहला जो आप स्लाइड देख रहे हैं टाइटल स्लाइड, वही टाइटल स्लाइड यहाँ पे हमारे प्रेजेंटेशन के लिए ऑन है, जो शो हो रही है हमारी बाय डिफॉल्ट जो होती है बेसिकली। आप चाहें तो टाइटल और कंटेंट स्लाइड भी आप ले सकते हैं, लेकिन मैं फिलहाल टाइटल स्लाइड के साथ ही काम कर रहा हूँ। आप कंटेंट कैसे ऐड करेंगे तो आपको क्लिक करना है। देखो स्पष्ट यहाँ लिखा हुआ क्लिक ऐड टू टाइटल, आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद कर्सर हमारे जो बॉक्स था, जो टेक्स्ट बॉक्स था, वो वहाँ पे हाईलाइट हो गया है। अब यहाँ पे टाइटल आप डाल सकते हैं। जैसे मैं एक टाइटल डाल लेता हूँ, मैंने टाइप कर दिया है my trial presentation. इस तरह से आप जो चाहें अपने प्रेजेंटेशन का जो नाम वगैरह देना चाहें वो आप दे सकते हैं। सब टाइटल यहाँ टाइप करना चाहें आप टाइप कर सकते हैं। और मैंने सपोज यहाँ पे अपने हाँ, जो हमारा चैनल है उसका नाम मैंने डाल दिया, ठीक है, Tech Masters Education. हाँ, बीच बीच में प्रमोशन चलता रहना चाहिए। और यहाँ से अब चाहते हैं हमें न्यू स्लाइड ऐड करना, तो न्यू स्लाइड ऐड करने के लिए दोस्तों करना यह है, वही ग्रुप स्लाइड्स ग्रुप के अंदर हम लोग जो पहुंचे थे वहां पे एक कमांड दी हुई है न्यू स्लाइड। न्यू स्लाइड वाले बटन के भी दो हिस्से होते हैं, आप देखिएगा यहाँ नीचे वाले ऑप्शन पे लिखा है न्यू स्लाइड और ऊपर वाले ऑप्शन पे भी यहाँ कुछ हाईलाइट हो रहा है। अगर आप न्यू स्लाइड पे क्लिक करते हैं तो भी काम चलेगा, और शॉर्टकट भी दी हुई है यहाँ पे Ctrl+M new हमारी स्लाइड्स के लिए। अगर कोई नई स्लाइड आपको ऐड करनी है तो कंट्रोल के साथ M आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपने न्यू स्लाइड डायरेक्टली क्लिक करना है तो आप यहाँ से देखो ऊपर वाले ऑप्शन पर अगर आप सिंपली क्लिक करें तो न्यू स्लाइड हमारी ऐड हो जाएगी। और स्लाइड का लेआउट भी देखो जिस तरह से आपके सामने है, आप यहाँ से चेंज भी कर सकते हैं, जो मैंने आपको लेआउट से बताया था। अगर आपको ये लेआउट अच्छा नहीं लग रहा या आपके प्रेजेंटेशन के लिए सफिशिएंट नहीं है तो आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। तो फिलहाल जो कंटेंट आ रहे हैं, मैं जो हमारे लेआउट आ रहे हैं उसी लेआउट के अकॉर्डिंग मैं छोटा सा प्रेजेंटेशन कंटेंट डाल लेता हूँ आपके लिए। देखो लिखा है यहाँ पे क्लिक टू ऐड टाइटल, इस स्लाइड के लिए क्या टाइटल मैं रखना चाहता हूँ मैं यहाँ पे डाल लेता हूँ। हाँ, सपोज मैंने यहाँ पे डाल दिया my name, यहाँ टाइप कर देता हूँ मैं, ये मैंने टाइप किया। फिर से हमें न्यू स्लाइड चाहिए तो मैं इस बार आपको शॉर्टकट यूज कर रहा हूँ। देखो कंट्रोल के साथ M मैंने प्रेस किया और जैसे मैं कंट्रोल के साथ M press करूंगा तो न्यू स्लाइड ऐड हो जाएगी, जैसे आप अगर चाहते हैं तो। और न्यू स्लाइड जैसे ऐड होगी तो न्यू स्लाइड ऐड होने के बाद हमारे सामने नई स्लाइड के कंटेंट को ऐड करने का जो भी एरिया है वो हमें मिलेगा बिल्कुल सेम इसी तरह से। तो मैंने नेक्स्ट स्लाइड के ऊपर भी अपने कंटेंट डाल दिए और सपोज डाल दिया मैंने माई सिटी, ये मैंने डाला। इस तरह से आप जितने भी स्लाइड्स आप बनाना चाहें आप बना सकते हैं। मैंने सिंपली सिर्फ टेक्स्ट लिखे हैं, आप यहाँ पे इमेज भी डालना भी सीखेंगे, लेकिन फिलहाल मैं आपको सिर्फ सिंपली टेक्स्ट के अकॉर्डिंग आपको बता रहा हूँ, यही आपको ट्राई करना है सबसे पहले। इसके बाद दोस्तों आपके सामने आएगी जरूरत कि मैं अपने टेक्स्ट को किस तरह से इफेक्टिव बना सकता हूँ, किस तरह से उसके ऊपर स्टाइल्स वगैरह अप्लाई कर सकते हैं। तो स्टाइल्स के लिए आपको ज़्यादा टेंशन नहीं लेनी है, आपको सिर्फ एक स्टेप फॉलो करना। सबसे पहले अपने उस कंटेंट को सेलेक्ट करना है जिस कंटेंट के ऊपर स्टाइल आप अप्लाई करना चाहते हैं। क्यों? क्योंकि आप देख रहे हैं देखो बाकी सभी हमारी कमांड्स ऑफ हैं, क्योंकि हम लोग होम रिबन के अंदर है, यहीं पे हमें फॉन्ट स्टाइल है, पैराग्राफ स्टाइल्स वगैरह हैं। तो फॉन्ट के अंदर अगर आप जाते हैं देखो बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन के जितने भी ऑप्शन दे रखे हैं सब ऑफ है। इनको अगर एक्टिव करना है तो आपको अपने उस एरिया को हाईलाइट करना होगा जिस जिसको हमें स्टाइलिश बनाना है, इफेक्टिव बनाना है। तो मैंने क्लिक किया, देखो जो हमारी फर्स्ट स्लाइड थी ये मैंने एरिया जैसे क्लिक किया तो आप देखेंगे ये हमारा जो फॉन्ट कमांड है या फिर पैराग्राफ ग्रुप है या बाकी के जो भी हमारे ग्रुप कमांड्स हैं वो सब हाईलाइट हो गए हैं। सिलेक्शन करना है तो मैं ये सेलेक्ट किया, माई ट्रायल प्रेजेंटेशन जो स्टाइल है, मैंने इसको बोल्ड करना था तो बोल्ड को क्लिक किया, अंडरलाइन करना था, शेडिंग इफेक्ट वगैरह लगाना है, कलर वगैरह चेंज करना है, ये सब कमांड्स यहाँ से इस्तेमाल करें। ये बाकी सब कमांड्स आपको खुद ट्राई करनी है दोस्तों, मैं ज़्यादा आप लोगों को ये जो बारीकी वाली चीज़ें हैं जिसमें जहाँ पे आपकी खास प्रॉब्लम है वो आप पूछ सकते हैं, क्योंकि यहाँ मैं आप लोग मेनली powerpoint के जो टूल्स हैं, जो प्रेजेंटेशन टूल्स हैं, उनके लिए आप लोगों को स्पेशली क्लास बना रहा हूँ। अगर आप लोग कभी चाहते हैं भाई जो हमने स्टाइल्स अप्लाई किए हैं वो स्टाइल्स आपको नहीं चाहिए, तो आप सेलेक्ट करके यहाँ से देखो एक कमांड है इसका नाम है क्लियर ऑल फॉर्मेटिंग, यहाँ से क्लिक करके आप स्टाइल्स को हटा भी सकते हैं। ये आपके लिए यूजफुल कमांड हो सकती है। सिलेक्शन करिएगा और स्टाइल वगैरह जो भी अप्लाई करना है, साइज वगैरह जो इंक्रीज करना है, बोल्ड किया, शेडिंग किया, ये सब कुछ इफेक्ट आप अप्लाई करिएगा। तो ये तरीका हुआ हमारे कंटेंट को इफेक्टिव बनाने का। इसके अलावा मैं आपको और चीज़ आपको समझाना चाहूँगा। अगर हम लोग अपनी स्लाइड के बैकग्राउंड वगैरह के ऊपर अप्लाई करना हो तो मैं आपको डिज़ाइंस में लेके चल रहा हूँ दोस्तों। यहाँ से प्रेजेंटेशन के ऊपर डिज़ाइंस कैसे अप्लाई करते हैं, क्योंकि ये फिलहाल आप लोगों के लिए फर्स्ट प्रेजेंटेशन है, तो मैं आपको सबसे पहले मेन मेन कंसेप्ट बता रहा हूँ, फिर मैं आपको थोड़ा सा एक और लेवल बढ़ाऊंगा आपके लिए और नेक्स्ट क्लास में आपको और ज़्यादा हैवी कंटेंट के साथ बताऊंगा। ये जनरल चीज़ आपको सबसे पहले इस्तेमाल करनी है। फर्स्ट स्टेप इसी तरह से होता है, पहली सीढ़ी इस तरह फॉलो करनी है आपको। इसके बाद आपको होम के बाद इंसर्ट भी है, अगर आप इमेज वगैरह डालना चाहते हो तो, लेकिन मैं फिलहाल इमेज वाला कोई कंसेप्ट इस्तेमाल नहीं कर रहा हूँ, मैं डायरेक्ट आपको डिजाइन पे लेकर आ रहा हूँ पहले। तो थीम्स वगैरह आप इस्तेमाल कर सकते हैं। देखो ये सब थीम है दोस्तों, ये सब थीम्स ओपन आपको देख रहे हैं, ये थीम ग्रुप है और यहाँ से मैंने क्लिक किया और क्लिक करने के बाद ये आप प्रीडिफाइंड थीम्स आप देख रहे हैं, जो थीम आपको अच्छा लगे आप उस थीम को क्लिक कर सकते हैं। जैसे देखो मैंने ये एक थीम को क्लिक किया, क्लिक करने के बाद देखो ये प्रेजेंटेशन हमारा जो बना हुआ था वो कुछ इस तरह से हो गया। ये थीम मुझे अच्छी नहीं लग रही है, आप चेंज करना चाहते हैं, ये मैंने क्लिक किया, देखो ये थीम हमने अपने प्रेजेंटेशन के बना ली। आप इसमें बाद में कुछ चेंजेस करना चाहते हैं तो फिर से आप अपने थीम्स को आप क्लिक करके अप्लाई करके चेंज कर सकते हैं। तो ये हुआ थीम अप्लाई करने का तरीका। अब हमें अपने प्रेजेंटेशन को प्ले करके देखना दोस्तों, किस तरह से हम लोग प्ले करते हैं। प्ले करने के लिए आप क्या करना है, आपको जाना है स्लाइड शो में, और स्लाइड शो के अंदर आपको सबसे पहले कमांड मिलेगी फ्रॉम बिगिनिंग, आपको इसको क्लिक करना है या फिर F5 press करना है। आपको जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपकी प्रेजेंटेशन की फर्स्ट स्लाइड आपके सामने शो हो जाएगी। आप यहाँ से एंटर की प्रेस करें या फिर माउस से क्लिक करके नेक्स्ट स्लाइड को शो कर सकते हैं। तो ये प्रेजेंटेशन को शो करने का तरीका हुआ। एक बार फिर से देखिएगा, फ्रॉम बिगिनिंग, फर्स्ट स्लाइड मैंने एंटर प्रेस किया, सेकंड स्लाइड, क्योंकि तीन ही प्रेजेंटेशन में हमारी स्लाइड्स थी वो सब शो हो गई हैं। लेकिन हमारी रिक्वायरमेंट यहाँ पूरी नहीं होती, हम चाहते हैं ऑटोमेटिकली हमारा प्रेजेंटेशन प्ले हो, क्योंकि होता क्या है प्रेजेंटेशन को मोस्टली हम लोग ऑटोमेटिकली भी जो हमारी ज़रूरत हो सकती है ऑटोमेटिकली प्ले करने वाली भी हो सकती है। तो वो आप कैसे करें, तो आपको क्या करना है दोस्तों, आपको जाना है ट्रांजेक्शन के अंदर। ये है ट्रांजेक्शन रिबन और यहाँ पे आपको सबसे लास्ट में एडवांस स्लाइड ऑप्शन के अंदर यानी कि टाइमिंग वाला जो एरिया है, यहाँ पे आपको आफ्टर वाला जो चेक बॉक्स दे रखा है यहाँ को टिक करना है आपको, और यहाँ टाइमिंग आपको सेट कर देनी है, जो टाइमिंग आप चाहते हैं, 1 सेकंड 2 सेकंड वगैरह जो भी आप चाहते हैं वो अप्लाई करें। ये सेट करने के बाद आपके लिए बहुत ज़रूरी रहेगा कि आप अप्लाई टू ऑल पे क्लिक करें, क्योंकि ये जो आपने सेटिंग की है ये सभी स्लाइड पे अप्लाई होनी चाहिए। तो अप्लाई टू ऑल करेंगे आप। अब आप प्ले करके देखें, slide show off from beginning या फिर F5। देखो फर्स्ट स्लाइड है हमारी, सेकंड स्लाइड और ये थर्ड स्लाइड, ये ऑटोमेटिकली प्ले हो रही है दोस्तों। ये देखो हमारा प्रेजेंटेशन ऑफ हो गया, आप एंटर करके बाहर आ सकते हैं। ये है प्रेजेंटेशन को प्ले करने का तरीका। यहाँ पे मैं आपको कुछ ट्रांजेक्शन्स भी आपको बता देता हूँ, क्योंकि ये ट्रांजेक्शन भी आपके लिए थोड़ा अच्छा रहेंगे। आपको यहाँ ट्रांजेक्शन में जैसे हम लोग पहुंचे थे तो स्लाइड ट्रांजेक्शन इफेक्ट्स भी हैं। तो स्लाइड ट्रांजेक्शन ये जितने भी इफेक्ट्स आप देख रहे हैं दोस्तों, जहाँ मैं माउस प्ले कर रहा हूँ ये मैंने क्लिक किया, आप देखिएगा ये सब स्लाइड ट्रांजेक्शन हैं। आपको ये कुछ टाइटल, सब टाइटल, एग्जिस्टिंग वगैरह के लिए मैं आपको इनको डिटेल बताऊंगा अगली क्लास के अंदर। पहले तो आपको फिलहाल जितना मैं बता रहा हूँ उसको इस्तेमाल करें। फिलहाल मैंने सपोज ट्रांजेक्शन के लिए एक जो इफेक्ट है वो सपोज मैंने ये वाला इफेक्ट लगा दिया, बॉक्सेस वाला, और अप्लाई टू ऑल किया। जो इफेक्ट आप लगाएंगे वो सभी स्लाइड पर अगर प्ले करना है तो आपने इफेक्ट जो चेंज करना है अप्लाई टू ऑल करना है, जैसे टाइमिंग के साथ मैंने बताया, ट्रांजेक्शन के साथ भी ऐसे करना पड़ेगा आपको। Apply to all, slide show off from beginning या फिर F5। इस तरह से आप देखिएगा दोस्तों फर्स्ट स्लाइड हमारे सामने प्रेजेंट हुई और ऑटोमेटिकली सेकंड स्लाइड प्रेजेंट हो रही है, और ये हमारी थर्ड स्लाइड आपके सामने प्रेजेंट हुई, और जैसे टाइम पूरा हुआ प्रेजेंटेशन हमारा ऑफ हो गया है। मैं आपको एक कमांड यहाँ और बताता हूँ दोस्तों कि अगर आप चाहते हैं कि मेरा प्रेजेंटेशन रेगुलरली चलता रहे, नॉन स्टॉप चलता रहे, कि लास्ट स्लाइड के बाद फर्स्ट स्लाइड फिर से कंटिन्यू हो जाए, तो आपको क्या करना है दोस्तों। देखो हम लोग यहाँ ऑलरेडी स्लाइड शो के अंदर है, यहाँ पे आपको एक कमांड मिलती है सेटअप ग्रुप के अंदर, सेटअप स्लाइड शो, यहाँ आपको जाना है और ये स्पेशल एक्शन होता है, स्पेशल ऑप्शन होता है स्लाइड शो। देखो ये डायलॉग बॉक्स हमारे सामने आ गया है। इस डायलॉग बॉक्स के अंदर आपको शो ऑप्शंस हैं, यहाँ एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है लूप कंटिन्यूअसली, यहाँ पे आपको टिक करना है दोस्तों, और कुछ नहीं करना है, आपको चेक बुक को चेक करना है और ओके बटन को क्लिक कर देना है। आपका काम फिनिश हो गया है। मैं फिर से आपको देखो फ्रॉम बिगिनिंग F5 से प्ले करके दिखा रहा हूँ। ये हमारी फर्स्ट स्लाइड थी हमारे प्रेजेंटेशन की, ये हमारी सेकंड आई। इसके बाद देखो ये ऑटोमेटिकली थर्ड स्लाइड शो हो गई है और थर्ड के बाद ऑटोमेटिकली देखो फिर से फर्स्ट स्लाइड शो हो गई है। इस तरह से नॉन स्टॉप हमारा प्रेजेंटेशन चलता रहेगा दोस्तों।
अगर आपको इसको बीच में बंद करना है, इमीडिएटली आपकी ऐसी रिक्वायरमेंट है इसको ऑफ करना है, तो आप क्या करेंगे दोस्तों, अपने कीबोर्ड से एस्केप की आप प्रेस करके अपनी प्रेजेंटेशन को ऑफ कर सकते हैं, जैसे मैंने आपके लिए करके दिखाया। तो ये है एक छोटा सा प्रेजेंटेशन बनाने का तरीका। इसके बाद के जो टूल्स हैं मैं आपके लिए अगली क्लास के अंदर लेके आऊँगा। आपको इसको टेस्ट करना है और यहाँ से आपको देखना है कि आपके प्रेजेंटेशन बनाने में जो जो प्रॉब्लम्स आती हैं, क्योंकि मैं ध्यान दूंगा उसी हिसाब से जिस हिसाब से आपकी रिक्वायरमेंट होगी। मैं एडवांस टूल अगली क्लास के अंदर लेके आऊंगा दोस्तों, और इसे फॉलो करें और अपनी जो भी प्रॉब्लम्स हैं वो ज़रूर पूछें। बाकी तो आप सब समझदार हैं। मेरा मैसेज आप जो हमारी वीडियो क्लास थी उससे स्टार्ट करने से पहले भी था, मैं लास्ट में आपको कहूँगा अपना ध्यान ज़रूर रखें दोस्तों। ये सब मैं एक्टिविटी एनर्जी इकट्ठी करके आपके लिए बना रहा हूँ और मैं ये चाहूँगा कि आप सब लोग स्वस्थ रहें, अपने परिवार का ध्यान रखें और बस जैसी भी परिस्थिति हो, कैसी भी कंडीशन हो, आप लोग घर पर रहें। बाकी के जो भी इंस्ट्रक्शंस हैं हम लोग normally by telephonic, by message, किसी भी तरह से आप लोगों से कांटेक्ट करके करते रहेंगे, लेकिन आप लोग टच में बने रहें और अपना ध्यान जरूर रखें दोस्तों। Thank you, धन्यवाद।